देखिए, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है। उनके पार्टी में जो कहते हैं सबका साथ सबका विकास वो करते हैं। इतने समय मैंने और और पार्टियों में दी हूँ, परंतु भारतीय जनता पार्टी ने जो कहे जो हम आपको मंत्री बनाएंगे। और अभी जो है माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, वो देश से नॉमिनेट राज्यसभा भी एक किन्नर को भेजने जा रहे हैं, एक सीट किन्नर समाज को दे रहे हैं। देखिए, अभी पहली बार देश में पद्म भूषण किसी किन्नर को राष्ट्रपति भवन में देने का काम के, जो बेंगलोर से किन्नर को पद्म भूषण दिए हैं।
उत्तर प्रदेश में राज्य मंत्री किन्नर कल्याण बोर्ड भाजपा की स्टार प्रचारक सोनम किन्नर ने की जीत की दुआ। भाजपा की फिर से सरकार बनने और योगी आदित्यनाथ के फिर मुख्यमंत्री बनने के लिए बांधा मन्नत का धागा। विश्व प्रसिद्ध महान सूफी संत हजरत ख्वाजा मोईनुद्दीन चिश्ती की दरगाह में उत्तर प्रदेश में राज्य मंत्री का दर्जा प्राप्त किन्नर कल्याण बोर्ड की उपाध्यक्ष और पार्टी की स्टार प्रचारक सोनम किन्नर ने आज अजमेर में ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह में उत्तर प्रदेश में फिर से भाजपा की सरकार बनने एवं योगी आदित्यनाथ के वापस से मुख्यमंत्री बनने के लिए मन्नत का धागा बांधा। उन्हें दरगाह के खादिम सैयद आमाद चिश्ती ने जियारत कराई और ओढ़नी ओढ़ाकर दुआ की। वहीं ब्रह्मा नगरी पुष्कर में भी सरोवर में स्नान कर भाजपा की जीत और योगी के मुख्यमंत्री बनने की कामना व प्रार्थना की। सोनम किन्नर ने ब्रह्मा जी के दर्शन कर मनोकामना मांगी। पत्रकारों से बात करते हुए सोनम किन्नर ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास के पैटर्न पर काम करती है। यूपी में भी पार्टी ने सभी समाजों के साथ किन्नर समुदाय को भी सम्मान दिया है, उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा दिया है। उन्होंने कहा कि भाजपा फिर से 300 से ज्यादा सीटें जीतकर यूपी में सरकार बनाएगी। सोनम किन्नर ने समाजवादी पार्टी पर जमकर हल्ला बोलते हुए कहा कि विपक्षी पार्टियां आचार संहिता का सरेआम उल्लंघन कर रही हैं, चुनाव आयोग को इन पर कार्रवाई करनी चाहिए।
आज मैं आप लोगों को बुलाने के कारण मैं अजमेर से जुड़ी रही हूँ और अजमेर से मैं नॉमिनेट पार्षद भी रही हूँ। और आज मैं अपने संघर्ष के बदौलत राष्ट्रीय पार्टी उत्तर प्रदेश राज्य की मैं भारतीय जनता पार्टी माननीय श्री योगी आदित्यनाथ जी की सरकार में राज्य मंत्री दर्जा प्राप्त किन्नर कल्याण बोर्ड उत्तर प्रदेश सरकार की वाइस प्रेसिडेंट बनाई गई हूँ। और मैं उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से ब्रह्मा जी की नगरी, ब्रह्मा जी के पुष्कर सरोवर में मकर संक्रांति के पावन पर्व पे वहाँ पे स्नान करके ब्रह्मा जी की नगरी में ब्रह्मा जी से हमने प्रार्थना किए। 2022 में पूर्ण बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बने और गंगा यमुना सरस्वती की जो हमारी भारत की धरोहर, जो प्रा एक जो पौराणिक मूल्य जो कहलाते हैं हमारे ख्वाजा गरीब नवाज हिंदल वली हिंद के राजा, जहाँ पे बादशाह से लेके रंग फ़कीर सभी दर सभी इंसान मानवता के नाते आते हैं और अपनी मुराद लेके आते हैं। तो मैं गरीब नवाज की बारगाह में आई हूँ। 2022 में माननीय योगी आदित्यनाथ जी की फिर से सरकार बने, यह मैं डोरा लच्छा बांधने आई हूँ और गरीब नवाज की चौखट पे मन्नत मांगने आई हूँ, जो हमारे योगी आदित्यनाथ जी फिर से उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री बने। हमारे सैयद साहब हाजी शमीम चिश्ती जी के नेतृत्व में हमने अकीदत फूल और चादर पेश किए हैं। हमारी चादर योगी सरकार जी की तरफ से और फूल और इत्र हमने ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह रिसालत में पेश करवे करने का काम हमारे जो हाजी सैयद शमीम चिश्ती जी के नेतृत्व में और अहमद जी हैं पूर्व पार्षद, उनके नेतृत्व में हमने पेश किए। और आज हमारे जो कैंडिडेट भारतीय जनता पार्टी ने घोषित किए हैं, वो सारी कैंडिडेट कैंडिडेट के लिए हम शुभकामना देने आए और गोरखपुर से हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी प्रत्याशी बने हैं, भारी मतों से जीत होंगे हमारे केशव प्रसाद मौर्य जी उप मुख्यमंत्री और हमारे माननीय योगी आदित्यनाथ जी, उनके लिए भी हम प्रार्थना करें लाखों मतों से जीते, क्योंकि उनका घर है गोरखपुर और अयोध्या से लड़ने की बात थी और अयोध्या से लड़ते तो और खुशी होती लोगों के बीच में, परंतु केंद्रीय बोर्ड ने और प्रदेश के शीर्ष नेतृत्व ने गोरखपुर से लड़ाने के लिए। देखिए, भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है, उनके पार्टी में जो कहते हैं सबका साथ सबका विकास वो करते हैं। इतने समय मैंने और और पार्टियों में दी हूँ, परंतु भारतीय जनता पार्टी ने जो कहे जो हम आपको मंत्री बनाएंगे। और अभी जो है माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, वो देश से नॉमिनेट राज्यसभा भी एक किन्नर को भेजने जा रहे हैं, एक सीट किन्नर समाज को दे रहे हैं। देखिए, अभी पहली बार देश में पद्म भूषण किसी किन्नर को राष्ट्रपति भवन में देने का काम के जो बेंगलोर से किन्नर को पद्म भूषण दिए हैं। तो भारतीय जनता पार्टी सबका साथ और सबका विकास करती है। और राजस्थान में भी 2023 में चुनाव है, आपके यहाँ तेईस में तो है, तेईस में भी, भी राजस्थान में भी बीजेपी आएगी और उत्तर प्रदेश में 300 से ज़्यादा हम लोग भारतीय जनता पार्टी सीट जीतने जा रही है। देखिए, यह जो ये विधायक छोड़ के गए हैं, यह विधायक इनसे उनके कार्यकर्ता नाराज हो गए। उन्होंने ना तो कभी मीडिया को सम्मान दिए, ना पोर्टल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, ना ही प्रिंट मीडिया का, और उनके अपने जो कार्यकर्ता थे जिनके दम पे वो चुनाव जीतते थे, वह कार्यकर्ताओं का काम ना करने के वजह से और वह भारतीय जनता पार्टी पे दबाव बना रहे थे अपने बेटा के लिए, अपने पुत्र के लिए और अपने रिश्तेदारों के लिए। तो ये राष्ट्रीय पार्टी होने के कारण से सबको मौका देती है। जब उनको देखें जो उन्होंने हम चुनाव हार रहे हैं और हमें हमारे परिवार का भला नहीं हो पा रहा है, तो उन लोगों ने डूबती हुई नाव पे जाके बैठे हैं। भविष्य में कभी जीवन में कोई नहीं आएगी, सिर्फ बीजेपी ही 2022 में पूर्ण बहुमत से माननीय योगी आदित्यनाथ जी वापस मुख्यमंत्री 22 की उत्तर प्रदेश राज्य से 2022 के चीफ मिनिस्टर होने जा रहे। जनता उनको पूर्ण बहुमत से आशीर्वाद दे रहे हैं।